Assalamu alaikum, how are you all? This is your science teacher from FEI and we are going to start our next lecture today, that is plant parts and animal products as food from the chapter food, where does it come from? So students, हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। मैं पहले आपको इस ये बता दूं, हमने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा था दैट जो सोर्स होते हैं, जो ज़रिया होता है खाने का, जो हम खाना कहाँ से हम लेते हैं, लाइक प्लांट से लेते हैं, एनिमल से लेते हैं। और हमने ये भी पढ़ा हुआ था जो एनिमल्स हैं वो क्या खाते हैं। अब हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ठीक है, plant parts and animal products as food. तो स्टूडेंट्स, हमें तो पता ही है, हमें क्या पता है, जो खाने का ज़रिया है जहाँ से हम खाना लेते हैं वो क्या है, प्लांट्स एंड एनिमल्स है, ठीक है ना। अब क्या है, जैसे आपको एक पता है प्लांट्स है एक सोर्स ऑफ फूड है, ठीक है ना, एक सोर्स ऑफ फूड क्या है, प्लांट्स है। हम क्या करते हैं, हम we eat only edible parts of the plant, हम बस edible parts of the plant खाते हैं। एडिबल पार्ट्स क्या होते हैं, एडिबल होते हैं we are which are safe to eat, जो बिल्कुल भी पॉइजनस नहीं होते हैं, which are safe to eat. We eat only edible parts of the plant, हम बस edible parts of the plant खाते हैं, ठीक है ना। लाइक रूट्स खाते हैं, स्टेम, लीफ, सीड खाते हैं, फ्रूट खाते हैं, फ्लावर खाते हैं, एट्सेट्रा। मैं आपको इसकी एग्जाम्पल्स दूंगी। Edible parts of plant are, onion क्या है, अनियन स्टेम है, आ गया ना, जैसे मैंने आपको बोला प्लांट के हम पार्ट्स खाते हैं, बट एडिबल पार्ट्स खाते हैं। पहला एडिबल पार्ट इसमें आ गया स्टेम, जो कि अनियन है, ठीक है ना, हम खाते हैं ना। टोमेटो वो क्या है, फ्रूट है, आ गया दूसरा पार्ट भी प्लांट का एडिबल पार्ट। तीसरा कॉलीफ्लावर, वो भी वो फ्लावर है जो कि प्लांट का एक पार्ट आ गया है कि नहीं। ग्राम जो कि एक सीड है, वो भी एक पार्ट एक प्लांट का आ गया। स्पिनच वो क्या है, लीव है जो कि एक मतलब प्लांट का पार्ट आ गया, आ गया ना। स्टेम भी आ गया, फ्रूट भी आ गया, फ्लावर भी आ गया, सीड भी आ गया और लीव्स भी आ गया, ठीक है ना, लीफ भी आ गया। तो अब, अब मतलब ये होते हैं, मतलब कौन से पार्ट्स, एडिबल पार्ट्स प्लांट के जो हम जो हम खाते हैं, ठीक है ना, जो सेफ होते हैं खाने के लिए। आई बात में जो बिल्कुल भी पॉइजनस नहीं होते। और है मतलब एनिमल प्रोडक्ट लाइक नेक्टर, लेकिन ये तो हो गई प्लांट प्रोडक्ट्स, मतलब प्लांट पार्ट्स के, ठीक है ना। ये हो गया नेक्टर। नेक्टर इसमें क्या होता है, honey bees collect nectar from flower, convert it into honey and store it in their hive. Flower and their nectar may be available only for a part of a year, so they store their nectar for their use throughout the year. देखो क्या होता है, जो नेक जो फ्लावर्स होते हैं, जो हनी जो हनी बीज होती है वो फ्लावर्स से नेक्टर जूस लेती है, नेक्टर ले लेती है, मतलब स्वीट जूस ले लेती है, ठीक है ना। नेक्टर होता है स्वीट जूस होता है, वो वो ले लेती है उससे। फिर क्या करती है उसको, फिर उसको कन्वर्ट करती है किस में, हनी में, ठीक है ना। और किस में स्टोर रखती है, अपने हाइव में, जहाँ पे वो रहती है, ठीक है ना, हनी बी। आपको अब ये बात याद रखनी है, जो कुछ फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो साल में किसी एक पार्ट में, जो साल में किसी एक पार्ट में नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है ना, पूरे साल नहीं, साल के किसी एक पार्ट में नेक्टर प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है ना। फिर क्या करती है हनी बीज, वो जो वो नेक्टर जब ले लेती हैं फिर उसको अपने इस्तेमाल के लिए पूरे पूरे साल के लिए स्टोर करती है अपने हाइव में, जहाँ पे वो रहती है। फिर जब हमें वो हनी बी, मतलब हनी बी का हाइव कहीं दिखता है, बी हाइव कहीं दिखता है, फिर हम उसे सारा हनी ले लेते हैं अपने इस्तेमाल के लिए, ठीक है ना।
तो ये थे, क्या थे प्लांट पार्ट्स जो हम खाने एडिबल पार्ट्स जो एडिबल पार्ट्स होते हैं प्लांट के, जो हमें खाने के लिए मिल जाते हैं और जो हम खाते हैं like onion tomato cauliflower gram spinach जो सारे पार्ट्स आ गए स्टेम भी आ गया फ्रूट भी आ गया फ्लावर भी आ गया सीड भी आ गया और लीव्स भी आ गए। तो अब क्या है, अब मतलब सारे जो होता है, जो एडिबल पार्ट्स है वो हमने खा लिया। अब जो नेक्टर है, इसमें मैंने आपको क्या बोला, हनी भी कलेक्ट करती है नेक्टर फ्लावर से, फिर इसको मतलब कन्वर्ट करती है हनी में, ठीक है ना। कभी कोई फ्लावर होता है ऐसा, कभी कोई ऐसे फ्लावर्स होते हैं जो कि साल में एक पार्ट में कभी नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं, फिर वो हनी भी जब उधर से नेक्टर ले लेती है, फिर उसको अपने अपने यूज़ के लिए पूरे साल के लिए स्टोर रखती है हाइव में, ठीक है ना। फिर जब हमें कहीं ये बी हाइव दिखता है, फिर हम उससे सारा हनी ले लेते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। आया आपको समझ जो आज का टॉपिक था, plant parts and animal products as food. Plant parts कौन से थे? Like edible parts like stem, fruit, flower, seed, leaves और एनिमल प्रोडक्ट्स लाइक नेक्टर, ठीक है। ये था आज का टॉपिक जो कि इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है। इसमें आपको कोई भी कन्फ्यूजन, कोई भी प्रॉब्लम होगा, आप मुझे टेक्स्ट या कॉल कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।